हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको CHO 0002 primary health care in common condition का Block-4 से unit 1 essential care of newborn at birth explain करूँगी। इस यूनिट में से क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं, वाइवा के रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं और सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव टाइप भी क्वेश्चंस से बनते हैं। तो प्लीज़ आप इसके एक बार वॉच कीजिए। आपको बीच-बीच में मैं आपको एक स्पेसिफिक पॉइंट्स बताऊंगी जिससे रिलेटेड कंपलसरी क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। सो प्लीज़ इसे जल्दी से आप समझ लीजिए। यूनिट फर्स्ट है, इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट्स हैं। Introduction, objectives, care of newborn baby, routine care, transport of newborn baby, common accidents and dos and don'ts. Next हम इंट्रोडक्शन देखते हैं। इंट्रोडक्शन में ये बताया गया है कि जो न्यूबॉर्न की हेल्थ है बेबी की, वो पूरा डिपेंड करता है ओवरऑल हेल्थ पे, मदर पे। जो कम्प्लीटली मदर की जो हेल्थ होती है, antenatal, completely intranatal, postnatal, completely जो केयर दी जाती है मदर को, वो डिपेंड करती है, पूरे बेबी पे इफेक्ट डालता है। अगर मदर की हेल्थ अच्छी हुई तो बेबी भी हेल्दी होगा, अगर मदर इल होगी तो म-, बेबी भी इल होगा। तो कम्प्लीटली हमें मदर को एक इसके अंदर ध्यान रखना है कि मदर की केयर कैसे दी जा रही है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें फोकस करना है कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज फॉलो हो, जिससे हम कम से कम नियोनेटल मॉर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी को कम कर सकें। जिसका मेजर रोल कौन प्ले करता है, ए एन एम और आशा। ये दोनों एक लिंकेज होते हैं गांव में, जो मदर को पूरी तरीके से कोऑपरेट करते हैं और उनको बताते हैं कि क्या उनके लिए फ़ायदेमंद है और क्या उनके लिए लॉस है। तो इनको बताने के लिए ए एन एम और आशा वर्कर्स होती हैं, ये बहुत हेल्पफुल होती हैं। और उनको ये समझाना चाहिए कि आपको इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कराने के आपको क्या-क्या एडवांटेजेस हैं। तो ये रहा आपका इंट्रोडक्शन। इस इंट्रोडक्शन में आपका ये बताया गया है कि न्यूबॉर्न बेबी की केयर किस तरह की जाती है। नेक्स्ट है आपके care of newborn baby. Baby की केयर क्या-क्या है। केयर ऑफ न्यूबॉर्न बेबी में ये है कि जो बेबी की डिलीवरी के तुरंत बाद जो इमीडिएट केयर दी जाती है नॉ-, अ, नॉर्मल न्यूबॉर्न के, जो टाइम ऑफ बर्थ होते ही, वो क्या-क्या है। फर्स्ट है हमें बच्चे का टाइम और सेक्स रिकॉर्ड करना है फर्स्ट डिलीवर होते ही। सेकंड है जो मदर बेबी जो डिलीवर हो रहा है मदर एब्डोमेन में, उसको तुरंत मदर के प्रोन पोजीशन पे, मदर के एब्डोमेन साइड मतलब चेस्ट साइड पे उनको लिटा देना है। नेक्स्ट है अगर बेबी क्राइंग या ब्रीथिंग नहीं कर रहा है तो तुरंत उसको रिससिटेट करना है। नेक्स्ट, अगर बेबी क्राइंग कर रहा है तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा वेट करके फिर कट करना है, क्लैंप करना है कोड को, अम्बिलिकल कॉर्ड को। नेक्स्ट है जो बेबी है उसको तुरंत ड्राई करना है और प्री वार्म टॉवल में लपेटना है और मदर्स की, अ, ब्रेस्ट और चेस्ट के ऊपर हमें बच्चे को लिटा देना है, उसको तुरंत, अ, उसको ड्राई करके। नेक्स्ट है कि हमें बच्चे का सक्शन, फर्स्टली हमें माउथ क्लीन करना है, देन हमें नोज़ पर ध्यान देना है ताकि एस्पिरेशन को रोक सके। ये स्पेसिफिक पॉइंट है, ये आपका क्वेश्चन बन सकता है कि आपको फर्स्टली क्या क्लीन करना है बच्चे का, तो आपको ये याद रखना है माउथ आपको फर्स्ट क्लीन करना है, देन आपको नोज़ क्लीन करना है। ठीक है, इससे हम क्या कर सकते हैं, एस्पिरेशन को प्रिवेंट कर सकते हैं। ठीक है, जो भी ब्लड और म्यूकोनियम है बेबी स्किन में वो कंप्लीट क्लीन करनी है। नेक्स्ट है, बेबी के स्किन पर एक लेयर होती है जिसे हम बोलते हैं वर्निक्स, वाइट ग्रीसी सब्सटेंस की बनी होती है। इसे हमें रगड़ के नहीं क्लीन करना, जस्ट ये क्लीन करना है। एक सरफेस एरिया होता है जो बेबी को स्किन को प्रोटेक्ट करता है। ये कुछ समय बाद धीरे धीरे अपने आप ही रिमूव हो जाती है। नेक्स्ट है, बेबी की आईज़ को क्लीन स्टेराइल स्वैब से क्लीन करना है और क्लीन करने का तरीका है, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आप ध्यान रखिएगा। क्लीन करने का क्या तरीका होता है, क्लीन करना है आपको inner canthus to the outer canthus, मतलब इनर जो ईयर पार्ट होता है उससे आउटर, क्योंकि इनर लेस कंटामिनेटेड होता है आउटर की तुलना में। ठीक है, नेक्स्ट है एनकरेज ब्रेस्ट फीडिंग। तुरंत हमें हाफ एन आवर के अंदर मदर के थ्रू हमें बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग करवाना है। नेक्स्ट है कि हमें जो कोड है उसमें से कोई ब्लड लीक तो नहीं हुआ है, वो हमें चेक करना है। ठीक है, और फिर उसके बाद हम आइडेंटिफाई बैंड रिस्ट पर लगा देंगे, एंकल या फिर रिस्ट पर कहीं पे भी हम उसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट है बेबीज़ का हेड तुरंत हमें कवर करना है कैप से और मदर को भी कंप्लीट एक वार्म क्लोज शीट से कवर करके रखना है और जो कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर है वो 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए। नेक्स्ट है बेबी को विटामिन के इंजेक्शन देना है, वेट लेना है और एनी कोई कॉन्जेनाइटल एबनॉर्मलिटीज है उसे चेक करना है। नेक्स्ट है कि जो लेबर रूम का टेम्परेचर है 25 टू 28 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए ताकि हाइपोथर्मिया को हम रोक सकते हैं इसके थ्रू। ठीक है, फिर हमें असेस करना है बेबी की ब्रीथिंग को। ठीक है, अगर ब्रीथिंग में गलती हुई तो हमें तुरंत इनिशिएट करना है रिससिटेशन को। जो विटामिन के डोज है, अगर बेबी का weight less than thousand gram है तो हमें zero point five milligram intramuscular देना है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। एक तो है लेबर रूम का कि टेम्परेचर कितना होना चाहिए, तो ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो 25 टू 28 डिग्री सेल्सियस होता है। और विटामिन के इंजेक्शन अगर बेबी का वेट थाउजेंड ग्राम से कम है तो zero point five M G intramuscular लगाया जाता है। अगर थाउजेंड ग्राम से ज़्यादा हुआ तो वन मिलीग्राम इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। तो इन दोनों आपको बिल्कुल याद रखिएगा। नेक्स्ट है रूटीन केयर एट बर्थ। वो इमीडिएट केयर थी, ये रूटीन केयर जो जस्ट हम रोज़ जो हम केयर करने वाले हैं वो, तो हमें मेंटेन रखनी है वार्म चेन। हमें एक बच्चे की केयर करते वक्त हमें वार्म चेन का पूरी तरीके से ध्यान रखना है। फर्स्ट है बेबी को कम्प्लीटली कवर करके रखना है मदर के साथ, और वार्म टावल को कम्प्लीटली उसको लपेट के रखना है, उसका हेड है वो कंप्लीट ढक के रखना है, अगेन एंड अगेन उसको ब्रेस्ट फीड कराना है। इसमें आपको मेन जो आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आता है, ये पूछा जाता है कि मदर को फर्स्ट फीड कब स्टार्ट करानी है, तो वन हाफ आवर से वन आवर के बीच में उसको फर्स्ट फीड प्रोवाइड करानी है। मतलब कम से कम स्किन टू स्किन कांटेक्ट कितनी देर तक रखना है बेबी को, तो at least one hour after birth, ठीक है, या फिर फर्स्ट ब्रेस्ट फीड के बाद उसको एक घंटे तक कम से कम स्किन टू स्किन कांटेक्ट रखना चाहिए। नेक्स्ट है वार्म चेन। वार्म चेन क्या होता है? एट डिलीवरी और आफ्टर डिलीवरी। जब डिलीवरी होती है तो वार्म चेन कैसे फॉलो की जाती है कि जो लेबर रूम है twenty five to twenty eight degree Celsius होना चाहिए, तुरंत बेबी को ड्राई रखना चाहिए, कवर करना चाहिए, ड्राई क्लोथ से स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट कराना है एंड बाथिंग है उसको पोस्टपोन, मतलब एक हफ्ते तक बेबी को बाथ नहीं करवाना है। आफ्टर डिलीवरी हम कैसे वार्म चेन को फॉलो करेंगे? बेबी को कम्प्लीटली प्री वार्म्ड टावल में लपेटना है, अवॉइड बाथिंग करनी है, ठीक है, जितना ज़्यादा हो मदर के पास बच्चे को लेटाना है, कंगारू केयर प्रोवाइड करनी है। अगर एल बी डब्ल्यू बेबीज़ हैं उनको कंगारू मदर केयर बहुत ज़्यादा दी जाती है, ठीक है। इसके अलावा उनको हाइपोथर्मिया से प्रिवेंट करने के लिए हमें मेंटेन रखना है टेम्परेचर को, ठीक है। नेक्स्ट है मेंटेनिंग नॉर्मल ब्रीथिंग। मेंटेनिंग जो बेबी है उनका हमारा ब्रीथिंग पैटर्न बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए। नॉर्मल जो बच्चे का ब्रीथिंग होता है वो forty to sixty per minute होता है, हमें इसको चेक करते रहना चाहिए। तो ये भी एक स्पेसिफिक टाइप का क्वेश्चन है कि कितना होता है, तो forty to sixty breaths per minute. फिर इनिशिएट ब्रेस्ट फीडिंग, हमें half an hour to one hour के अंदर अंदर में ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट करनी है और जैसे जैसे बेबीज़ की नीड होती है अकॉर्डिंग टू बेबीज़ नीड और थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के बीच में हमें बच्चे को फीड कराते रहना चाहिए। हमें बेबी का मूवमेंट्स देखना चाहिए, अगर बेबी ढूंढ रहा है मिल्क को तो हमें उस वक्त बेबीज़ की नीड के अकॉर्डिंग हमें तुरंत उसको पिलाना चाहिए। और इसके अलावा हमें कुछ भी लिक्विड उसको नहीं देना है बेबी फीड के अलावा, मदर फीड के अलावा। और कोलेस्ट्रॉम बहुत इंपॉर्टेंट है जो बेबी के लिए, बहुत उसके लिए एजुकेट करना चाहिए मदर को और रिलेटिव्स को कि आप इसको डिस्कार्ड ना करें, बच्चे के लिए बहुत हेल्पफुल और अच्छा होता है। नेक्स्ट है प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन। इन्फेक्शन को प्रिवेंट करना है जो क्लीन चेन को फॉलो करते हुए। फर्स्ट जो क्लीन चेन को फॉलो करने के लिए हमें ध्यान रखना है, फर्स्ट है हैंड वॉशिंग। ये भी क्वेश्चन बनता है कि आपको सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है क्लीन चेन का, तो आपको ध्यान रखना है हैंड वॉशिंग फर्स्ट स्टेप है और बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। नेक्स्ट है कि जो वार्म चेन को जिसे हम फॉलो कर रहे हैं इसी तरीके से क्लीन चेन को भी फॉलो करना है ताकि हम क्या कर सकते हैं, इन्फेक्शन को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग सिक्स क्लीन्स दिए गए हैं, जैसे कि ये जो जिस जो अटेंडेंट्स हैं उनके हाथ क्लीन होने चाहिए। जो अटेंड कर रहा है मदर को, उसके मदर और बेबी को उसका क्लीन अटेंड हैंड बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। Second surface clean, third clean cord cutting instruments, clean sterile tie cord, clean cloth and clean cloth to cover the mother. इस तरीके से सिक्स क्लीन्स हैं जो डिलीवरी के टाइम चाहिए। और आफ्टर डिलीवरी जो भी केयर करने वाला है उसके हाथ क्लीन होने चाहिए। फीड ओनली ब्रेस्ट मिल्क, ठीक है। Keep the cord clean and dry, do not apply anything, use a clean absorbent cloth, wash your hands after changing diaper, keep the baby cloth and wrap the head covered. इस तरीके से ये बिफोर और आफ्टर डिलीवरी हमें क्लीन चेन का फॉलो करना चाहिए। अब एक cord and eye care, cord and eye care baby के लिए बहुत स्पेसिफिक है कि किस तरीके से की जानी चाहिए, ठीक है। कोड केयर कैसे की जाती है, जो भी हमें क्लैम्प्ड किया है कोड को उसे अच्छे से टाई करना है, ठीक है, और ध्यान रखना है कि उस पर कोई डिस्चार्ज ना हो, ठीक है। जो बेबी को मदर के एब्डोमेन पे या चेस्ट पे अच्छे से वार्म तरीके से लेटाना है। अगर हमें जो भी हमने टाई किया है वो टू टू फाइव सेंटीमीटर के आसपास हमें कट करके टाई करना है कोड को, ठीक है, ब्लेड से या रेजर इंस्ट्रूमेंट से, सीज़र से। नेक्स्ट है जो भी ब्लड और म्यूकस से क्लीन करना है क्लीन क्लोथ से, हमें ऑब्जर्व करना है कि कोई ब्लड या कोई एनी डिस्चार्ज अम्बिलिकल कॉर्ड से डिस्चार्ज नहीं हुआ हो, ठीक है। कोई भी सब्सटेंस उस पर अप्लाई नहीं करना है, उसे क्लीन और ड्राई रखना है कोड को। नेक्स्ट है आई केयर। आई केयर कैसे की जाती है? आई केयर को कम्प्लीटली हमें क्लीन रखना है, ठीक है, उसमें भी कोई हमें किसी तरीके से कुछ भी अप्लाई नहीं करना है। स्टेराइल स्वैब से हमें क्लीन करना है। उसके अलावा हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि बेबी का कोई आई इन्फेक्शन ना हुआ हो। आ, उसके लिए हमें चेक करना है, जैसे कि किसी मदर को कोई गोनोरिया है हुआ है, उसकी वजह से बेबी का हो सकता है आई इन्फेक्शन हो सकता है ड्यूरिंग डिलीवरी, और उसकी वजह से क्या कॉज हो सकता है, ब्लाइंडनेस। तो ये एक स्पेसिफिक पॉइंट है, आप याद रखिएगा। अगर मदर को गोनोरिया है तो at the time of vaginal delivery baby suffering is from eye infection and results blindness, तो ये हो सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो आपको क्या करना है, स्टेराइल स्वैब्स को सॉफ्ट करके वार्म स्टेराइल वाटर से मीडियल टू लेटरल साइड से क्लीन करना है। और डॉक्टर के according eye drops, eye ointments ये इंस्टिल करना है आई ड्रॉप मतलब बेबी के आइज़ के अंदर। नेक्स्ट है वेट द बेबी. बेबी का वेट हमें लेना है कंटिन्यू।
जो भी बेबी का वेट है वो हमें एक घंटे बाद वापस अगेन चेक करना है और हमें उनको बताना है कि बेबी का वेट आपका कितना आया है, ठीक है। हमें फिर बेबी का कंटिन्यू चेकअप करना है, फिर एग्ज़ामिन करना है कि किस तरह एग्ज़ामिन करेंगे कि हम एक घंटे बाद कंप्लीट मदर ब्रेस्ट फीड करने के बाद एग्ज़ामिन करना है, चेक करना है उसके ब्रीथिंग, उसके लिम्ब कोई कॉन्जेनिटल एबनॉर्मलिटीज़ तो नहीं है, कोई स्किन कलर, ठीक है, कंप्लीट एबनॉर्मलिटीज़ को चेक करना है, एरियाज़ को, head, face, mouth, chest, abdomen, इन सबको हमें चेक करना है, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट हमें देखना है कि नॉर्मल कैरेक्टरिस्टिक्स और एबनॉर्मल, नॉर्मल टेम्परेचर और वेट, इनको हम कैसे डिफाइन करेगा कि जो अगर मोर देन 2.5 केजी है तो बेबी का वेट नॉर्मल सब कुछ हमें देख देखना है। ब्रेथ कितना लेना है, 40 टू 60 ब्रेथ पर मिनट लेना है, ठीक है। उसके बाद हम विटामिन के इंजेक्शन देना है। विटामिन के जैसा कि मैंने आपको बताया है, विटामिन के इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दिया जाता है 1 मिलीग्राम फॉर एवरी Newborn, और अगर 1000 ग्राम से कम हुआ बच्चे का वेट तो 0.5 मिलीग्राम बच्चे को देना है, ठीक है। नेक्स्ट है मॉनिटरिंग, 15 मिनट्स, एवरी 15 मिनट्स बच्चे को मॉनिटर करना है, ठीक है। और ब्रीथिंग, टेम्परेचर, कलर, ये 3 पैरामीटर्स है जिनको हमें बार बार मॉनिटर करना है, ठीक है। नेक्स्ट है routine care. Routine care after delivery. Delivery के बाद हमें रूटीन केयर कैसे मेंटेन रखनी है, सेम वही है कि हमें फर्स्टली टेम्परेचर मेंटेन रखना है 25 डिग्री सेल्सियस। जब अगर बच्चा घर आ जाए तब भी बेबी को वार्म एक टेम्परेचर देना चाहिए, तो वो क्या है, रूम टेम्परेचर बिल्कुल मेंटेन रखना चाहिए। जो भी पोस्ट नेटल एनवायरनमेंट है वो एटलीस्ट 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, ठीक है। प्रॉपर रूम होना चाहिए, मदर और बेबी बिल्कुल क्लोज रहना चाहिए, ठीक है। ब्रेस्ट फीडिंग उसको डिमांड पे, ठीक है, अच्छे से इसकी जो डिमांड है एटलीस्ट 8 टाइम्स तो होना ही चाहिए। इसके अलावा भी जितने डिमांड होती है इसके अकॉर्डिंग देना चाहिए, ठीक है। और कम्प्लीटली कोई भी एक्स्ट्रा ब्रेस्ट फीडिंग के अलावा कुछ भी उसको एक्स्ट्रा नहीं देना है, ठीक है। नेक्स्ट है वार्मथ। वार्मथ करने की कुछ इसकी एक जो हीट लॉस है उसके कुछ 4 वेज हुए हैं कि बेबी से हीट लॉस किस किस तरीके से होते हैं जिनको हमको प्रिवेंट करना है कि वो हमें होने नहीं देना है। तो वो प्रिवेंट करने के लिए क्या क्या करना है, हमें ड्राई रखना है बच्चे को, रैप रखना है। रैपिंग मतलब किसी अच्छे वार्म क्लोथ से इसको रैप करके रखना है, कवर करके रखना है, स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट रखना है मदर के साथ। एंड लास्ट है ब्रेस्ट फीडिंग। ये 4 ऑप्शन है जिसके थ्रू हम बच्चे को हाइपोथर्मिया से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो कौन से इसेंशियल स्टेप है जिनके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, बच्चे को आ, बिल्कुल ड्राई रख सकते हैं। तो फर्स्ट है आपका इवेपोरेशन। इवेपोरेशन के थ्रू क्या होता है, आ, जो बेबी है उससे हीट लॉस हो सकती है। इवेपोरेशन से कैसे होती है कि जो भी बेबी अगर गीला होगा तो बेबी के शरीर पर पानी की बूंदें होती हैं, ठीक है, वो क्या होगी, लिक्विड कन्वर्ट होकर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है और उसकी वजह से जो बेबी की हीट है वो ट्रांसफ़र हो जाती है एयर में और इससे बच्चा क्या होता है, ठंडा हो जाता है, उसका वार्म जो बॉडी है वो ठंडी हो जाती है। तो इसको रोकने के लिए हमें क्या करना है, बेबी को तुरंत ड्राई करना है। जैसे ही वो बच्चा बाहर निकले, डिलीवर्ड होती है, हमें ड्राई करना है, उसकी जो नैपीस है उसको तुरंत रिमूव करना है, ठीक है, और उसको जितना कम हो उसको कोल्ड एनवायरनमेंट में नहीं लाना है, ठीक है। ये तो हो गया फर्स्ट इवेपोरेशन। सेकंड है कंडक्शन। कंडक्शन मतलब ये होता है कि अगर बच्चा, अगर बेबी को डायरेक्टली एक कूलिंग सरफेस पर अगर लेटा दिया जाए तो बच्चे की बॉडी की हीट लॉस हो जाती है, ठीक है। वो भी एक मेथड है कि जिससे बेबी की हीट को, बेबी का जो शरीर है वो कोल्ड हो जाता है। अगर हमने डायरेक्ट किसी कूलिंग सरफेस पे या कूलिंग ऑब्जेक्ट पे बेबी का स्किन टच हो जाए तो उसको कैसे रोका जाए कि जो भी बच्चा है अगर उसको लेटाना है तो प्री वार्म शीट पर लेटाना है, ठीक है। जैसे कि हम वेट ले रहे हैं या कुछ भी करना है, बेबी के साथ एग्जामिन करना है तो हमें प्री वार्म शीट पर लेटाना है और उसको वार्म टॉवल और ब्लैंकेट में लेटाना है। नेक्स्ट है थर्ड कन्वेक्शन। कन्वेक्शन मीन्स ये होता है कि जो बेबी है, बेबी का बॉडी है ऑलरेडी वो गर्म है, हीट है, ठीक है, और हमने क्या करा, उसे जो आसपास एरिया है जैसे कि फ़ैन चल रहा है या एसी चल रहा है या विंडोज़ ओपन है, डोर ओपन है और वहाँ हमने लेटा दिया, तो उससे जो एयर है, सर्कुलेटिंग एयर है, जो बॉडी को टच करके फिर बेबी के जो वार्म बॉडी को एयर के थ्रू कूल मतलब ठंडा कर देती है, इसकी वजह से भी लॉस हो जाता है हीट का, ठीक है। तो इसे कैसे कम किया जाएगा कि हमें बच्चे को एक्सपोज नहीं करना है एयर फ्लो के अंदर, ठीक है, उसको कवर करके रखना है क्लोथ से, और ट्रांसपोर्ट अगर कर रहे हैं तो उसे प्रोटेक्टेड एक बास्केट या फिर क्रिब के अंदर उसको कवर करके लेटाना है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा रूम को बंद करके रखना है, क्लोज रखना है, और बेबी का कोट बिल्कुल एकदम वॉल और विंडो से दूर होना चाहिए। नेक्स्ट फोर्थ स्टेप है रेडिएशन। रेडिएशन मतलब ये होता है कि जो आसपास के जो एरियाज़ हैं, मतलब ये डायरेक्टली नहीं होता है, आसपास जो एयर है आ, या फिर विंडोज़ है, वॉल है, टेबल है, कैबिनेट्स हैं, वेंटिलेटिंग जो यूनिट्स हैं, उनके थ्रू जो भी एयर आ रही है वो बेबी को कांटेक्ट करती है। उसके बाद बेबी क्या हो जाता है, उसके थ्रू भी हाइपोथर्मिया में चला जाता है। तो उसे कैसे रोका जाए कि जो बेबी का कोट है या पलंग है या मदर का जो बेड है उसको दूर रखना चाहिए विंडो से, खिड़की से, वॉल से, अलमारी से, और जितना हो सके रूम का temperature 25 degree Celsius maintain रखना चाहिए ताकि बेबी का टेम्परेचर स्टेबल हो। नेक्स्ट है कोल्ड केयर।
इस तरीके से ये फोर मेथड है हीट लॉस के, जिसे हमें प्रिवेंट करके रखना है। कोड केयर मतलब है कि हमें केयर, कोड की केयर कैसे करनी है, तो हमें वॉश हैंड रखना है before and after cord care. कुछ भी स्टम्प पे कुछ नहीं लगाना है, ठीक है, क्लीन रखना है उसको, कुछ भी हमें उस पर अप्लाई नहीं करना है। अगर वो सॉइल्ड है, थोड़ा गीला है, तो उसे क्लीन करना है क्लीन कपड़े से, ठीक है। अगर कोई डिस्चार्ज, अगर कोई पस या फिर कुछ एनी कोई फ्लूइड या कुछ डिस्चार्ज हो रहा है तो हमें तुरंत हमें डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। और अगर बेबी का temperature thirty seven degree Celsius, thirty seven point five degree Celsius ऊपर है तो उसका मतलब है कोई ना कोई इन्फेक्शन बेबी में है, तो हमें तुरंत डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। नेक्स्ट है मेंटेन हाइजीन। हाइजीन का मेंटेन रखना है बिल्कुल ध्यान से कि हमें पूरी तरीके से बेबी को जो भी जहाँ पे पसीना आता है ना, उस एरिया को क्लीन रखना है, ठीक है। अगर बेबी का वेट टू थाउजेंड ग्राम से कम है तो हमें कम से कम उसे नहलाना है, ज़्यादा नहीं नहलाना है, नहलाना ही नहीं है, उसको क्लीन रखना है बस, ठीक है। और रूम को वार्म रखना है, ठीक है। अगर हम उसको बाथिंग कराना है तो ज़्यादा से ज़्यादा वार्म वाटर यूज़ करें। उसके तुरंत बाद बेबी को ड्राई रखना है और कवर करना है। काजल बच्चे में अप्लाई नहीं करना है। नेक्स्ट है आइडेंटिफाई डेंजर साइन। हमें कुछ ऐसे डेंजर साइंस होते हैं जिन्हें हम तुरंत आइडेंटिफाई करके हम तुरंत डॉक्टर के पास रेफरल करना चाहिए। जैसे कि अगर बेबी फीडिंग वेल नहीं ले रहा है, कोई मूवमेंट नहीं कर रहा है, फास्ट ब्रीथिंग ले रहा है more than sixty breath per minute, या चेस्ट इंड्रॉइंग हो रहा है, और चेस्ट इंड्रॉइंग एक सिम्टम्स है निमोनिया का, तो हमें तुरंत ध्यान रखना है। जॉन्डिस आ रहा है, उसके हैंड्स और नील्स या पाम्स क्या हो रहे हैं, सोल्स उसके येलोइश दिखाई दे रहे हैं, मूवमेंट्स एबनॉर्मली मूवमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, फीवर है more than thirty seven point five degree Celsius या temperature thirty point five point five degree Celsius से कम हो, ये दोनों ही चांसेस बहुत डेंजर हैं, तो इन दोनों का हमको ध्यान रखना है और तुरंत हमें ट्रांसपोर्ट करना है बेबी को। तो ट्रांसपोर्ट कहाँ करना है, अगर वेल वेल इक्विप्ड हॉस्पिटल हो जहाँ पर एन आई सी यू की फैसिलिटीज़ हो, ठीक है, कार्डियक की फैसिलिटी हो, रिससिटेटिव आइटम हो, ताकि हम प्रॉपर तरीके से बच्चे को वापस से रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। हमें ध्यान रखना है कि प्रॉपर तरीके से हमें बच्चे को जब हमें उसको अगर उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो जहाँ पे भी ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो जो भी एंबुलेंस है उधर सारे सोर्सेज हो, ट्रांसपोर्ट एरिया और एक इक्विप्ड मटेरियल उपलब्ध हो और एक एक्सपीरियंस्ड पर्सन भी उसमें अवेलेबल हो, ठीक है। कौन कौन से कॉमन एक्सीडेंट हो हो जाते हैं लेबर रूम के अंदर, तो जो भी लेस कॉन्फिडेंस होता है या सेल्फ कंट्रोल लूज़ कर देता है तो उसकी वजह से बच्चा स्लिप कर सकता है, ठीक है। केयरलेसनेस की वजह से, पुअर ग्रिप की वजह से, ठीक है, प्रॉपर कर कोड टाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है। ये सब क्या है, एक कॉमन एक्सीडेंट है जो कि इतना आता नहीं है एग्ज़ाम में, ठीक है। अब do and don'ts कि हमें क्या क्या चीज़ें करनी है और क्या क्या नहीं करनी है, तो हमें क्या क्या चीज़ों को ध्यान रखना है। हाई रिस्क केसेस को हमें तुरंत आइडेंटिफाई करना है ताकि हम उनका प्रॉपर तरीके से उनको ध्यान रख सकें, ठीक है। हमें आ, कोई भी बेबी है अगर एपनिक कंडीशन में है तो तुरंत हमें उनको ध्यान रखना है, ठीक है। हमें ओरल कैविटी फर्स्ट वाइप करनी है, then उसको आ, उसके बाद हेड डिलीवर करवाना है, बेबी को ड्राई रखना है, कोड को टाई करना है, ठीक है। और हमें ध्यान रखना है कि कॉन्जेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ कोई पाई जा रही है तो हमें तुरंत देखना है, ठीक है। डोंट्स कि हमें क्या नहीं करना चाहिए कि हमें कोई डोर और विंडो को खोलना नहीं है, ठीक है। नेज़ल सक्शन पहले नहीं करना है, पहले हमें ओरल सक्शन करना है, देन नेज़ल सक्शन करना है, ठीक है। कोई भी कोड पे कोई अप्लाई नहीं करना है। एम्बू बैग अगर बच्चे को डायफ्रामेटिक हर्निया तो हमें एम्बू बैग नहीं अप्लाई करना है, ठीक है। टैक्टाइल स्टिमुलेशन जो हम करते हैं लेग पर, वो दो से ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। अगर बच्चे में तुरंत कोई सिम्टम आ रहा है कि वो ब्रीथ नहीं ले पा रहा है तो हमें एक इस तरीके से आपका यूनिट कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। एक बार आप इसको ज़रूर समझिए। इनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने आपको बता दिए हैं कि कौन से क्वेश्चन बनते हैं। आप इसको एक बार वॉच कीजिए, ध्यान से सुनिए और एक बार अपनी बुक में देखिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Thank you friends.